हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पिछले कुछ समय से लगातार सीमा पार से भारी मात्रा में बॉडर के रास्ते हेरोईन को भारत भेजा जा रहा है बुद्धवार को राजिस्थान की ATS टीम ने बार मिर जिले के बॉडर के गिराब थाने में कारवाई करते हुए पाकिस्तान की ओर से लाई गई 22 किलो हेरोईन बरामत की है ATS इस मामले में दो लोगों से पूछताज भी कर रही है देर शाम ATS से इस पूरे मामले का खुलासा करेगी प्रारंबिक जानकारी के अनुसार ATS पिछले कुछ दिनों से लगातार बॉर्डर के इलागों में पुरानी तसकरों के साथ संधिंग लोगों पर नजर रखे हुए थी उसी के तहेता ATS ने गिराव रामसर थाना इलाके में दो लोगों को पूछताज की डारंबिक जानकारी में इनके पास 22 किलो हेरोईन बरामत होने की सूचना सामने आई गौरत लबे की पिछले कुछ समय से लगातार बाढ़ मेर जिले में पाकिस्तान की लगी सीमा पर सीमा पार से तसकरी का सिलसिला शुरू हो गया जिसके चलते लगातार सुरक्षा और खूफिया एजिंसिया मॉडल के लाखों पर संदिग्द वैक्तियों पर नजर रखे हुए हैं जिसके चलते पिछले कुछ समय से लगातार हेरोईन का बराम करने का सिलसिला आज भी जारी है जागरू टीवी के बार मेरे से ठाकरा रा मेगावल की रिपोर्ट